हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं miscellaneous exercise on chapter number 16 का क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं क्या है। In a certain lottery 10,000 tickets are sold and 10 equal prize are awarded. क्या कहा है उसने, एक लॉटरी के अंदर 10,000 टिकटें बेची गई हैं, उनमें से 10 इक्वल प्राइज आर अवार्डेड और 10 इक्वल प्राइज अवार्ड किए गए हैं। मतलब 10,000 टिकट्स में से 10 पर्सन्स जो हैं अवार्ड जीते हैं और उनको बराबर बराबर इनाम बांट दिया गया है। What is the probability of not getting a prize if you buy one ticket? तो आपको क्या बताना है कि अगर आप एक टिकट खरीदते हैं और आप प्राइज नहीं जीतते हैं तो उसकी Probability क्या होगी। अगर आप टू टिकट्स बाय करते हैं तो उसकी Probability क्या होगी नॉट गेटिंग ए प्राइज की। अगर 10 टिकट्स बाय करते हैं तब आपकी Probability क्या होगी नॉट गेटिंग ए प्राइज की। ये आपने फाइंड आउट करनी है। तो सिंपल सा तरीका है, बिल्कुल ध्यान से समझो क्या करना है। सबसे पहले देखेंगे टोटल टिकट्स कितनी है। टोटल टिकट्स वो क्या है हमारी 10,000। ओ सॉरी, ज़्यादा लिखी गई यहाँ पे तो ठीक है, 10,000 टिकट्स हो गई हमारी। अब यहाँ पे क्या कहा है, 10 इक्वल प्राइज आर अवॉर्डेड, मतलब जो प्राइज जीते हैं वो कितनी टिकट्स जीती हैं, 10 टिकट्स। तो यहाँ पे क्या होंगे, प्राइज अवार्डेड, प्राइज अवार्डेड वो कितनी है, 10। ये चीज लिख ली हमने। अब आते हैं अपने क्वेश्चन के ऊपर। अगर आप एक टिकट खरीदते हैं और आप प्राइज भी नहीं जीतते तो उसकी Probability क्या होगी। ध्यान से देखो, आपने क्या किया, buying one ticket, buying one ticket, तो Probability ऑफ प्राइज क्या है, ध्यान से देख लो। Probability of getting prize, 10 tickets ने प्राइज गेन किया है, 10 अपॉन में 10,000। Probability of getting prize, prize प्राप्त करने की Probability क्या है, 10 अपॉन 10,000, क्योंकि 10 टिकट्स जीती हैं और अपॉन में टोटल टिकट्स कितनी थी, 10,000। समझ में आ गई बात। तो क्या आ गया, 1 बाय 1000। और नॉट गेटिंग ए प्राइज की क्या हो जाएगी, नॉट गेटिंग प्राइज, बिल्कुल सिंपल है, समझ में आ गया होगा आपको। प्राइज ना प्राप्त करने की Probability कैसे निकलेगा, 1 माइनस वन बाय टेन थाउजेंड और थाउजेंड। तो क्या आ जाएगा यहाँ पे, एलसीएम लेंगे इसका, 1000 आ जाएगा, तो ये क्या आ गया 999 अपॉन में 1000। ये आ गया हमारा आंसर पहले का। अगर आप एक टिकट खरीदते हैं और वो प्राइज आप नहीं जीतते हैं तो वो Probability क्या है ना प्राइज जीतने की, ट्रिपल नाइन अपॉन में 1000। समझ में आ गई बात, क्लियर है। सेकंड पे चलते हैं। सेकंड के अंदर क्या दे रखा है, टू टिकट्स, टू टिकट्स अगर खरीदते हैं और दोनों की दोनों हमारी प्राइज नहीं जीतती हैं तो उसकी Probability क्या होगी। देखो अब कैसे करेंगे, यहां पे देखो ध्यान से, if we buy two tickets अब यहां पे हमने क्या किया है, दो टिकट्स खरीदी हैं, ठीक है, और हमें देखना है कि कौन सी ऐस, कितनी ऐसी टिकट्स हैं जो अवार्ड नहीं जीती हैं। टोटल टेन थाउजेंड थी, टेन ने तो टिकट्स ने प्राइज जीत लिया, तो कितनी बची, टेन थाउजेंड में से टेन को सब्ट्रैक्ट कर लेंगे, बस नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड नाइन्टी ऐसी टिकट्स हैं जिनको अवार्ड मिला ही नहीं है, तो उनमें से दो टिकट्स हमारी हैं, कोई भी दो हो सकती हैं वो, तो उनका कॉम्बिनेशन क्या हो जाएगा, ध्यान से देख लो एक बार। तो यहां पे क्या लिखेंगे हम, number of tickets not awarded किसके इक्वल हो जाएंगे, टोटल टेन थाउजेंड टिकट्स से उनके अंदर से दस टिकट्स जो थी उन्होंने प्राइज जीत लिया, तो बची कितनी, नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड नाइन्टी टिकट्स जो कि प्राइज नहीं जीतेंगी। अब जो आपने दो टिकट्स जो खरीदी हैं वो इन सब में से ही तो हैं, है या नहीं है, ये जो दो टिकट हैं इनके अंदर से कोई भी हो सकती है हमारी। तो यहां पे क्या हो जाएगी, probability of not getting prize, not getting prize, तो किसके इक्वल हो जाएगी हमारी, nine thousand nine hundred ninety C two, मतलब इतने में से कोई भी दो हमारी सेलेक्ट हो सकती हैं। और इसकी Probability निकालनी है तो अपॉन में क्या आ जाएगा हमारा, टोटल जो टिकट्स थी, टोटल टिकट्स कितनी है हमारी, टेन थाउजेंड सी टू, ठीक है। टोटल जो टिकट्स थी वो टेन थाउजेंड थी, उनमें से दो पिक करनी है, और ना प्राइस जीतने की क्या हो जाएगी, नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड नाइन्टी में से हमारी दो टिकट निकलेंगी। क्लियर हो गया क्वेश्चन, कोई दिक्कत की बात नहीं है, समझ में आ गया होगा। थर्ड पार्ट पे चलते हैं। थर्ड पार्ट के अंदर क्या कह रखा है कि आप टेन टिकट्स बाय करते हैं, सेम एज इट इज करना है हमें, तो कैसे करेंगे, सिंपल सा तरीका है। हमारा जो नॉट गेटिंग प्राइस है, probability of not getting prize, not getting prize की निकालनी है हमें, यहां पे लिख देंगे if we buy ten tickets, हमें तो प्राइस मिल ही नहीं रहा भाई, नहीं मिल रहा है तो वो कितनी टिकट्स में से निकलेंगी हमारी दस की दस टिकट इनमें से, तो यहां पे क्या हो जाएगा ट्रिपल और nine thousand nine hundred ninety C ten, मतलब हमने जो टिकट ली है इनमें से कोई हमारी निकली है, अपॉन में टोटल टिकट्स कितनी थी हमारी टेन थाउजेंड सी टेन, बस ये Probability हो जाएगी। अब जो दस टिकट निकल रही है हमारी टेन थाउजेंड में से टोटल हो गई, उनमें प्राइस विनिंग भी हो सकती है ना विनिंग भी हो सकती है, बट हमें तो नॉट विनिंग की निकालनी है, तो ये हमारी फेवरेबल आउटकम हो गई, ये हमारी टोटल आउटकम हो गई, बस दिस इज द आंसर. आ गया समझ में, क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। कोई डाउट लगे तो आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं, मैंने नंबर दे रखा है, कॉल मत किया करो, उस पर व्हाट्सएप पे स्क्रीनशॉट लेके मार्क करके भेज दिया करो कि सर यहाँ से समझ में नहीं आया, मैं जल्दी जैसे टाइम मिलेगा मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। Thank you students for watching Nexa classes.